बच्चों, एकता में बल, ठीक है? क्या चीज़ में बल? एकता में बल। ये कहानी हमें सिखाता है कि हम यदि एक रहते हैं तो हमारे अंदर बहुत ताकत आती है, और यदि हम एक नहीं रहते हैं तो हम हम कमज़ोर हो जाते हैं। ठीक है बच्चों? किसी गांव में एक किसान रहता था, उसके चार बेटे थे जो हमेशा आपस में झड़ते लगड़ते रहते थे। किसान उसे बहुत समझाता कि बेटा लो, बेटवा रे, झगड़ा मत कर, मत कर, मत कर, पर उसके बेटे पर इसका कोई असर नहीं होता था। एक दिन किसान बीमार पड़ गया और उसे लगा उसका अंतिम समय आ गया है, अब वह ज़्यादा दिन ज़िंदा नहीं रहेगा। उसने अपने चारों बेटों को बुलाया और कहा, यहाँ लकड़ियों का एक गट्ठर रखा है, उसे उठा लाओ। तुम लोग चित्र में देखो, सब भाई लड़ रहा है और पिताजी उसका समझा रहा है, नहीं समझ रहा है। तो पिताजी ने क्या कहा कि गट्ठर लेके आओ। देखो लकड़ी का एक गट्ठर लेके आया है, देख रहे हो, गट्ठर रखा है, उसे उठा लाओ। चारों बेटे हैरानी से लकड़ियों के उस गट्ठर को उठा लाए। उसको लगा कि पिताजी हम लोग को काहे गट्ठर उठाने के लिए कहा है, समझ में नहीं आता है। किसान ने कहा, अब इसे बारी बारी से तोड़ो, ये पूरा जो जितना बंडल है एक साथ तोड़ो, ठीक है, बारी बारी से, पहले इसको दिया, फिर इसको दिया, फिर इसको दिया, फिर इसको तोड़ दिया। एक एक करके चारों बेटों ने लकड़ियों को के गट्ठर को तोड़ने की कोशिश की। बहुत ताकत लगाया, बहुत ताकत लगाया, बेचारा ताकत लगा लगा के थक गया, परंतु लकड़ियों का गट्ठर नहीं टूटा। समझ गया, सभी असफल हो गए। अब किसान ने उन्हें एक एक लकड़ी पकड़ाई, उस गट्ठर को बोला खोलो, और खोल के सबको एक एक ठो दे दिया उसमें से निकाल के, और कहा इसे तोड़ो। चारों बेटे ने बड़े आसानी से अपनी अपनी लकड़ी तोड़ दी और खुश भी हो गया। देखो कितना खुश है सब, पापा हम लोग ने तोड़ दिए, तोड़ दिए। लेकिन पहले नहीं तोड़ पाया। देखो सब चुपचाप खड़ा हाथ मोड़ के, क्योंकि वो लोग जब ये म, ये मजबूत था, बंधा हुआ था, सब एक था, तो ये लोग नहीं तोड़ पाया। लेकिन अब जब अलग अलग करके दिया गया तो ये तोड़ के बेवकूफ़ बच्चा लोग खूब खुश हो रहा है। लेकिन उसके पापा तो यही समझाना चाह रहे थे। अब किसान ने उन्हें एक एक लकड़ी पकड़ाई और कहा, इसे तोड़ो। तो चारों बेटों ने बड़ी आसानी से अपनी अपनी लकड़ी तोड़ दी। ऐसा करते ही हुए किसान के बेटे कुछ समझ नहीं पा रहे थे कि आखिर पिताजी ऐसा करने के लिए क्यों कह रहे हैं। किसान ने उन्हें हैरान होते देखा तो मंद मंद मुस्कुराते हुए बोला, बेटा तुम लोगों ने देखा जब लकड़ियाँ एक साथ बंधी थी तब उन्हें कोई नहीं तोड़ पाया, लेकिन जैसे ही उन्हें अलग किया तो आसानी हो गई तोड़ने में, है ना? एक एक लकड़ी कितनी आसानी से टूट गई। इसी तरह यदि तुम मिलजुल कर रहोगे तो तुम लोगों को भी कोई हरा नहीं सकता है। और यदि इसी तरह लड़ते झगड़ते रहोगे तो कोई भी तुम लोगों को नष्ट कर सकता है। इसलिए तुम लोगों को एक साथ मिलकर रहना चाहिए। बच्चों, ये कहानी में किसान क्या कहना चाह रहा है? अपने बेटे को यह समझाना चाह रहे हैं कि तुम लोग आपस में छोटे छोटे बातों को लेकर झगड़ा मत करो, है ना? तो किसान के कितने बेटे थे? चार बेटे थे। वे लोग आपस में क्या करते थे? आपस में हमेशा लड़ते झगड़ते रहते थे। उसके पिताजी क्या चाहते थे? वो लोग मिलजुल कर रहे, ठीक है? लेकिन वो लोग पिताजी के सलाह को माना, सुझाव को माना, नहीं माना। तो पिता ने उन्हें समझाने के लिए क्या किया? दूसरा तरकीब निकाला। क्या तरकीब निकाला? उन्होंने कहा, एक लकड़ी का बंडल ले आओ ऐसा गट्ठर, और कहा, पहले बड़ा बेटा को दिया, बोला तोड़ो तो उसको। तो क्या क्या पूरा ताकत लगाया, पर देख रहे हो कैसा पहलवान टाइप का है, लेकिन नहीं तोड़ पाया। फिर पीछे वाला को दिया तो बोला ना ना हमरा से तो ना टूटी, हमसे नहीं टूटेगा, আমি तोड़ते पारबो ना, हाँ আমি ভাঙতে পারবো ना, है ना, मेरो सक्षम छै ना। फिर ये बोलता है हम तोड़ेंगे, लेकिन ये भी कोशिश किया, पीछे हाथ तोड़ के खड़ा हो गया, नहीं सका, ये भी नहीं सका, सब नहीं सका। तब पिताजी ने कहा ठीक है, जब ये जॉइंट था, एक साथ था, मेल जोल से था, तो तुम लोग नहीं तोड़ पाया, लेकिन अब इसको क्या करो, खोलो। और खोल खोल कर सबको एक एक पीस दे दिया। देखो सबके हाथ में ना, और सबको तोड़ने दिया तो लोग फटाफट तोड़ लिया, और तोड़ के खूब खूब पप्पा बाबा पिताजी हम देखो ना तोड़ दिली, एक बार में तोड़ दिली। तो पिताजी ने क्या कहा, बुद्धू कहीं के, जब तुम लोग को एक साथ दिए थे तोड़ नहीं पाया, और जब हम आज अभी तुम लोग को अलग अलग करके दिए हैं तो तुम लोग जो है इसको तोड़ के बहुत खुश हो रहे हो। मैं तो यही समझाना चाह रहा हूँ तुम लोग को कि जब तुम लोग अलग अलग रहते हो तो कमज़ोर हो जाते हो, इसलिए तुम लोगों ने लकड़ी तोड़ दिया। लेकिन जब तुम लोग एक साथ रहोगे गट्ठर के तरह तो तुम्हारे बीच में कोई लड़ा नहीं सकेगा, कोई तुम लोग आपस में शक्तिशाली बन जाओगे। यानी हम जब मिलकर रहते हैं तो हम लोग क्या रहते हैं, शक्तिशाली रहते हैं, है ना। और यदि हम अलग अलग हो रहेंगे तो हम क्या हो जाते हैं बच्चों, हम हो जाते हैं कमज़ोर। ठीक है बच्चों, यानी हमें कभी भी आपस में नहीं लड़ना चाहिए। ठीक है, thank you, have a nice day.